अपने परिबार वालों की जगा इशान नी सभी को क्यों जेल भिजबा दिया एलो दोस्तों आप देख रहे हैं फिल्म वीट और मैं हूँ आपके साथ शिर्पी अब जैसा कि आप सब जानते हैं स्टार प्रस के सीरियल गुम है किसी के प्यार में के आने वाली ट्राक में बह ये क्या हुआ? यहां तो इशान में सभी को जेल भिजबा दिया है और बेचारी सभी कुछ कर भी नहीं पा रही है बैप क्या क्या अपडेट है? क्या क्या होने वाला है आज के एपिसोड में? आपको सारी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में मिलने वाली है पर आपको पता दें कि सीरियल के आने वारे ट्राक में आज सबसे पहले रिखाया जाएगा कि सभी के हाथ में फाइनली वो रिपोर्ट लगने वाली है जिस रिपोर्ट में बड़ा खुलासा होगा सभी को पता चल जाएगा कि यश्वंत, सुरेखा, निशिकान और भोसले परिवार के जितने भी लोग हैं उन्होंने उसकी ईशा माम पर जानलिवा हमला करवाया है जिसकी वज़त से आज उसकी ईशा माम जिंदगी और मौत के बीच में लड़ रही है वही सभी ने कसम खाली है कि जिन गुनेकारों ने ये चीज की है वो उनके साथ भुराक करके रहेगी उन्हें सजा गिलवा कर देगी अब सभी इसी सिलसुले में पहुचने वाली है जबान निवास जहां पर पुलिस जो है होती है और वहां पर सवाल जवाब कर रही होती है इशान भी होता है सुरेखा भी होती है यश्वन सब के सब बैठे होते हैं और सब पुलिस के सवालों का जवाब दे रहे होते हैं अब सब कुछ किसी और नहीं फोसले परिवार की लोगों नहीं करवाया है अब सारा का सारा शक्त पुलिस का इशान पर जाने वाला है क्योंकि पहले ही इशान को लेकर इतने सारे सवाल जवाब पुलिस कर रही थी और भी बहुत कुछ होगा अभी सीरियल के आने वाले ट्राक में क्योंकि अब हम बात करने वाले हैं नए तड़कते भड़कते प्रोमो की अब प्रोमो की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं प्रोमो वाक्तरी में बहुत इंटरस्टिंग है प्रोमो में आप देख सकते हैं कैसे इशान जो है वो आदी रात को घर में जा रहा है तो उसे किसी की परचाय दिती है अब वो परचाय किसी और की नहीं बलकि सभी की होगी क्योंकि सभी आदी रात को घर में आ रही है पोसले परिवार में आ रही है और तभी जो है इशान जाता है सभी उसकी बाहों में गिर जाती है और सभी इशान का एक क्यूट मूमेट आपको देखने को मिलेगा कैसे सभी इशान की आखों में और इशान सभी की आखों में खोने वाले हैं लेकिन इससे भी जादा धमाकेदार चीज यह होगी, कि जैसे सवी बोलती है, सर आप कितने पोरे बन रहे हैं आपको तो सजा मिलनी चाहिए, इसान कहता है बिलकुल सजा तो मिलनी चाहिए, और जैसे वो गेट खोलता है वहां पुलिस खड़ी होती है, और पुलिस इशान को नहीं बरकी सवी को अरेस्ट करके ले जा रहे है, इस बात से तो सवी खुद भी हैरान है कि आखी मेरे साथ ये क्यों हो रहा है, अब इशान ने सवी के साथ ऐसा क्यों किया है, क्यों इशान ने सवी को जेल बिजवाया है, इन सबके और भी अपडेट के लिए जल्दी से हमारे चैनल को सब्स्राइब करें और अगर आप इस वीडियो को हमारे फेस्बूक पेज पर देख रहे हैं तो जल्दी से इसे भी पॉलो करें